बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके ज़ायक़ को। मतलब मेरे पास अगर आपकी फेवरेट बिरयानी है, पुलाव है, कड़ी चावल है या कुछ भी इस तरह की Recipe, तो मैं आज आपको चैलेंज देता हूं कि ये Recipe बना के खाने के बाद आपकी सोच बदल जाएगी। आप खुद कहेंगे कि सुभान अल्लाह, इस लेवल का करारापन आपने आज से पहले टेस्ट नहीं किया। कुछ हट के, कुछ नया, कुछ स्पेशल आज मैं बनाने जा रहा हूँ। Recipe को ध्यान से एंड तक देखिएगा, कुछ ऐसा आपको जानने को मिलेगा कि आज आपका दिल खुश हो जाएगा। सबसे पहले एक पैन में ढेर सारा हम पानी लेंगे, वन टीस्पून इसमें हम नमक ऐड कर देंगे और जो सिरका है वो तकरीबन एक से डेढ़ टेबल स्पून जाएगा। इससे चावल ना निखरे निखरे और वाइट वाइट रहते हैं। साथ ही कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे एक से डेढ़ टेबल स्पून और बाकी जो चीज़ें हैं उसमें है लौंग पाँच से छः अदद देसी वाले, इनकी खुशबू बहुत अच्छी होती है। बादियन का बड़ा फूल, छोटे हों तो आप दो ऐड कर दीजिएगा। दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा ऐड कर देंगे और हरी मिर्चें मैंने धो के कट लगा के चेक करके ऐड कर दी थी, इससे चावलों का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ठीक है, हाई फ्लेम के ऊपर इसमें हम चावलों को ऐड कर देंगे जो मैंने कोई बीस पच्चीस मिनट पहले भिगो के रखे थे। ये दो सौ ग्राम के करीब चावल हैं। ठीक है, हमने यहाँ पे चावलों को बॉयल करना है। ठीक है, और बॉल को, प्यालियों को, प्लेटों को अच्छे साफ़ किया करें, एक भी दाना ज़ाया ना होने दिया करें, इससे आपके रिस्क में आती है बरकत। अच्छा, ये तो सिंपल सी एक Recipe थी ना चावलों को बॉयल करने की। मेन जो चीज़ है, मेन जो थीम है वो है उस करारी Recipe की जिसका मैंने कहा था वो पुलाव, बिरयानी और दाल चावल कड़ी को भी पीछे छोड़ के जाएगी। ठीक है, उसकी तरफ चलते हैं, इसको निकाल लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत सा पैन लेंगे। यहाँ पे छोटे छोटे स्टेप्स हैं पर आपने ध्यान से उनको नोटिस करना है। ठीक है, एक तिहाई कप कुकिंग ऑयल का, और बहुत गर्म नहीं करेंगे। इसमें वन टीस्पून साबुत ज़ीरा ऐड करेंगे और हमारे पास है राई दाना। तड़के की ये जान है, इससे एक बहुत ही स्पेशल सरसों का जो ऑयल होता है ना वो वाला फ्लेवर आता है। ठीक है, वन फोर्थ टी स्पून इसके अंदर काफ़ी होगी, दो चुटकी होगी ये। ठीक है, और इसको हम थोड़ा सा कड़कड़ाएंगे, ओवर कुक नहीं करेंगे। और इसमें ऐड कर देंगे प्याज। अब प्याज की कटिंग पे ध्यान दें, ये मोटा मोटा मैंने काटा है। ठीक है, एक बड़े साइज़ का या दो मीडियम साइज़ के प्याज लें, लेकिन कटिंग इस टाइप की मोटी मोटी होनी चाहिए। हमने इसको डार्क ब्राउन करके हलवा नहीं करना, हमने इसको खड़ा खड़ा रखना है, इसलिए मैंने इसको मोटा काटा है। ठीक है, अब हम इसको पकाएंगे यहाँ पे और देखिए शानदार से इसका फ्लेवर निकलेगा। राई दाने का आपने इस Recipe में ज़रूर इस्तेमाल करना है। अगर आपको ये शॉप से नहीं मिलती जनरल स्टोर से, तो ये आपको पंसारी और हकीम की शॉप से इजीली मिल जाएगी। ठीक है, बेसिकली ये अचार का मसाला और तड़के के अंदर बहुत कमाल करता है। जैसे ही आपको ये सुनहरी सा कलर आना नज़र आना शुरू हो जाए, तब इसमें वन टीस्पून हम अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसको पकाएंगे। और हाँ, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जनाब, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करेंगे। आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से हमें एक इनाम होता है। चले जी, यहाँ पे गोल्डन सा कलर आ चुका है। ठीक है, ब्राउन हमने नहीं करना, गोल्डन सुनहरी कलर करना है। उसके बाद एक खूबसूरत सा बड़ा सा रेड कलर का इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे और साथ ही इसमें मिक्सिंग के बाद कुछ मसाले डालेंगे। ठीक है, तो उसके लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सबसे पहले इसमें जाएगा वन टीस्पून नमक और लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे, कलर अच्छा आएगा इसमें वन टीस्पून। साथ इसमें वन टीस्पून खुश धनिया पाउडर जाएगा। ये है हमारे पास हल्दी हाफ़ टी स्पून और ज़ीरे का फ्लेवर इसको देंगे, काली मिर्च मैं ऐड नहीं कर रहा, ठीक है, हाफ़ टी स्पून। अब हमने क्या करना है, इसकी करनी है पकाई अच्छे से, जिससे ये टमाटर इसके अंदर मिक्स हो जाए। लेकिन प्याज आपको खड़ा ही मिलेगा क्योंकि उसको हमने डार्क ब्राउन नहीं किया हुआ और उसको जैसे पकाया है उसके अंदर फ्लेवर बहुत अच्छा है। अब यहाँ पे ये देखेंगे एक ऐसा मसाला तैयार हुआ है, इसको आप रोटी के साथ खाएं, यकीन करें पूरी ज़िंदगी आप मुझे दुआएं देंगे। आपको दिखने में ये सिंपल सा मसाला लग रहा है, लेकिन ये उस लेवल का फ्लेवर देता है ना। हम ये ठंडी रोटी जब पड़ी होती थी ना तो इस मसाले को निकाल के उसके साथ खाते थे, ठीक है। अब हमने इसके अंदर हरा धनिया और हरी मिर्चें जो है थोड़ी सी ये ऐड करेंगे, थोड़ी सी मिक्सिंग करेंगे इसकी, और हमारा एक शानदार और नेक्स्ट लेवल का खुशबू मसाला जो है वो तैयार हो चुका है। एक्चुअली ये एक तड़का है, कंप्लीट फुल फ्लेज तड़का, ठीक है। इसको आपने नीचे उतार लेना है। ये देखें तैयार हो गया, और कुक नहीं करेंगे, इसको करेंगे साइड पे, ऑयल नज़र आना शुरू हो गया। अब हमें यहाँ पे चाहिए दही, हाफ के जी मैंने दही ली है। इसको मैं फेंटूंगा, बहुत ज़्यादा नहीं, बस इतना कि इसकी जो गुठलियाँ हैं जो वो थोड़ी सी इसमें मिक्स हो जाएँ, ठीक है। ये देखें बहुत आसानी से हो जाएगा। और जो तड़का है ना वो आपने ठंडा कर लेना है, ठीक है, गरम इसके अंदर नहीं ऐड करना। अब वो तड़का, वो मसाला हम इसके अंदर ऐड करेंगे जिसके अंदर से जानलेवा खुशबू आ रही है, मैं आपको बता नहीं सकता ये किस तरह की है। सारा ऐड कर देंगे और इसकी करेंगे मिक्सिंग। दही को कुक नहीं करना, दही के अंदर गरम मसाला नहीं आपने ऐड करना। बेसिकली इस Recipe का नाम है dahi tadka, ठीक है। ये कढ़ी से ज़्यादा करारी होती है, ये जब चावलों के साथ मिक्स होती है बिरयानी को, पुलाव को बहुत पीछे छोड़ जाती है। प्रेजेंटेशन आपने कैसे करनी मैं आपको बताता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो दूसरे मातों में कानून मेरे पास। इसी तरह चिकन बिरयानी की Recipe के लिए, चिकन पुलाव की Recipe के लिए, वेजिटेबल पुलाव की Recipe के लिए, राइस की Recipes के लिए, Yummy And Tasty Recipes के लिए, Quick And Easy Recipes के लिए, पाकिस्तानी Indian Recipes के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए। दुआओं में याद रखिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।